बड़ा दुस होएगा रिया सा गल करने सब देखिए हुई होने चुन। फ़ोन करके पुछमिस तेरा गई आई छी ना। बड़े दिन हुए रिया से बात किए, बोल रही थी घर आना है, ज़रा फ़ोन करके पूछ लेता हूँ घर आई या नहीं। रिया यार बहुत देर लगा ली फ़ोन उठाने में।
यार एक तेरा फ़ोन उठाने के सिवा और भी काम होते हैं मुझे।
तेरी आवाज़ से तो पता चल रहा है कितना काम होता है तुझे। सोना भी कोई काम होता है क्या?
अरे यार सोना भी तो काम ही होता है।
बड़े लोगों का क्या बोलना है, उनको तो सोना भी काम ही लगता है। बड़े दिन हुए तुझसे मिलने, मिलने का बहुत मन कर रहा था।
<laughs> अच्छा जी, बड़ा मन कर रहा है मिलने का। कोई ना, मिलते हैं जब कभी टाइम लगा तो।
नहीं यार आज ही मिलते हैं।
आज टाइम नहीं है मेरे पास।
तेरे पास कहाँ ही टाइम होता है मेरे लिए।
नहीं यार ऐसी बात नहीं है।
समझा कर यार, बहुत ज़रूरी बात करनी है।
तो फ़ोन पर कर लो ना, ऐसी कौन सी बात है जो फ़ोन पर नहीं होती।
समझा करना यार, फ़ोन पे ऐसी बातें नहीं होती।
फिर भी ऐसी कौन सी बात है जो फ़ोन पर नहीं होती?
जब मिलेगी तभी बताऊंगा ना।
नहीं यार अभी बताओ।
फ़ोन पे नहीं बता सकता।
तो बताओ फिर कहाँ मिलना है?
गुस्सा क्यों हो रहे हो यार?
अरे यार फिर बोलो ना Fulail जी, कहाँ मिलना है?
हम्म, ये हुई ना बात।
अरे बोलो भी अब।
जहाँ पिछली बार मिले थे।
अच्छा ठीक है Fulail जी।
अच्छा बाय, मिलते हैं, पर सुनो टाइम पे आ जाना।
कितने बजे आना है?
चार बजे।
Okay bye Fulail ji.
Okay bye. वो हाल चो रिया?
एक जो आप ये बातें करते हो ना, ये मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है। हिंदी में बात किया करो ना।
क्या हाल है रिया जी?
मैं ठीक हूँ, आप सुनाइए Fulail जी।
मैं ठीक हूँ रिया जी।
जी जी बोलना छोड़ो, पहले ये बताओ मुझे चार बजे बुला के खुद पाँच बजे आ रहे हो?
सॉरी रिया, लेट हो गया। आपको पता है मेरा घर कितना दूर है, वहाँ से पैदल आने में देर होगी मुझे।
<laughs> अच्छा छोड़ो, सफाई देना रहने दो। मुझे पता था तुम लेट ही आओगे, इसीलिए मैं भी अभी आई। अच्छा ये बोलो, क्या काम था?
पहले तू बता कब जाना है तूने वापस?
हम्म, फिलहाल कुछ दिन तो यहाँ ही हूँ।
चल तू बता, घर पे सब ठीक है ना?
हाँ जी सब ठीक है। बात घुमा फिरा के क्यों कर रहे हो, सीधा सीधा बोलो क्या बोलना चाहते हो?
यार कैसे बोलूँ, समझ नहीं आ रही है।
अरे बोलो, ऐसी क्या बात है? कल से तंग करके रखा है, अब ऐसी कौन सी बात है जो तुम्हें बोलने में समझ नहीं आ रहा?
यार शादी के बारे में बात करनी थी।
मेरे साथ? मेरे साथ क्या बात करनी थी? कर ले जहाँ तेरी मर्जी और तेरे घर वालों की।
नहीं यार ऐसी बात नहीं है।
तो फिर कैसी बात है?
चल छोड़, तू बता तेरा क्या इरादा शादी के बारे में?
मस्त जिंदगी चल रही है अभी, शादी के झंझट में तो नहीं फंसना मुझे अभी।
कभी कभी ना कभी तो करनी है, यही उम्र है शादी की, बाद में अच्छा लड़का कहाँ मिलेगा आप?
हाँ वो तो है, पर कोई ढंग का लड़का मिलना तो चाहिए।
हाँ हाँ मैं हूँ ना, मैं अच्छा नहीं हूँ?
क्या Fulail, ये तुम कैसे सोच सकते हो यार? मतलब तुम्हारे दिमाग में उल्ट पुल्ट बातें कैसे चल सकती? मैं तो तुम्हें एक अपना अच्छा दोस्त समझती थी, और मतलब तुम्हारे दिमाग में ये ख्याल आ कैसे गया?
Riya अगर ऐसी बात थी, तनु और राधिका जब मेरे से बात करती थी, आप उनके साथ मेरे को बात क्यों नहीं करने देते थे?
कब?
अच्छा अब तुम्हें ये भी भूल गया, याद करो स्कूल की।
वो ना तुम्हें इतनी पुरानी बात याद है, वो मुझे अच्छा नहीं लगता था तुमसे कोई बात करे।
अगर तुझे और कोई पसंद है तो मुझे सीधा सीधा बता दो, मैं आपकी बात का बुरा नहीं मानूंगा।
हम्म, ऐसी बात नहीं है Fulail, तुम खुद ही देखो, तुम्हारा नाम Fulail
तो हाँ फिर
और मेरा नाम Riya।
फिर
Riya Fulail दोनों साथ में अच्छे नहीं लगते, कुछ जचते नहीं है।
यार डैडी को भी यही नाम सूझा था मेरे लिए, यार ये खुद नाम मुझे पसंद नहीं है।
पहले अपने पापा को बोलो नाम चेंज कर दे, फिर शायद कुछ सोचूं मैं तुम्हारे बारे में।
यार मजाक वाली बात नहीं है, मजाक रहा अपनी जगह, मैं आज मजाक के मूड में नहीं हूँ। सीधा सीधा बताओ आपकी मर्जी है या नहीं?
मैं वहाँ गांव में नहीं रह सकती।
तुझे गांव में रहने के लिए बोल ही कौन रहा है?
तो फिर कहाँ रखोगे मुझे शादी के बाद?
वैसे मैं भी सिटी में रह लूंगा, शादी के बाद गांव में रहता ही कौन है?
क्यों?
तू खुद ही देख ले, मेरे गांव के सब लोग बच्चे पढ़ाने के लिए शहर आ गए हैं, मैं तुझे थोड़ी गांव में रखूंगा।
अच्छा ऐसी बात है, वो तो ठीक है, पर तुम मुझे ये बताओ, तुम मुझे रखोगे कहाँ शहर में, ठिकाना?
तू इस बात की tension मत ले, मैं भी यहाँ कहीं ठिकाना बना लूंगा।
अच्छा, तो तू अपने माँ बाप को छोड़ लेगा मेरे लिए?
हाँ बिल्कुल, कोई शक है तुझे? तेरे लिए मैं सब कुछ छोड़ सकता हूँ।
Fulail तुम झूठ बोल रहे हो, तुम कैसे शहर में ठिकाना बना लोगे? ना तुम्हारे पास कोई नौकरी और ना ही कोई धंधा।
एक बार तुम शादी के लिए मान जा, उसके बाद सिटी में मैं खुद ठिकाना बना लूंगा।
क्यों, शादी के बाद तुम्हारी कोई लॉटरी लगने वाली है?
नहीं,
तो फिर?
मैं गांव वाली ज़मीन बेच दूंगा, फिर शहर में घर बना लूंगा।
तेरे पापा कहाँ मानेंगे?
वो मेरी tension है, वो मुझ पे छोड़ो आप, मैं अपने पापा को खुद मना लूंगा। आप शादी के लिए राज़ी हो या नहीं?
पहले शहर में घर बना लो, फिर मैं सोचूंगी।
मैंने कहा ना बना लूंगा।
तो फिर ठीक है, पर मेरी कुछ शर्तें हैं।
क्या?
तुझे पता है मुझे खाना बनाना नहीं आता, खाना बनाना सीख लेना।
हाँ वो सब मैं कर लूंगा।
मुझे झाड़ू पोछा करना नहीं आता, वो भी सीख लेना।
तू tension नहीं ले, मैं सब कुछ कर लूँगा। अब आपकी तरफ से हाँ समझूं?
हाँ अगर ये शर्तें तुम्हें मंजूर है तो ठीक है, पर मेरे हाँ बोलने से कोई फर्क नहीं पड़ता। तुम्हें पहले मेरे पापा को मनाना पड़ेगा।
बड़ी बात ये है, तू मान के तेरे पापा को मनाना तो मेरे बाएं हाथ का खेल है।
हाँ मगर मेरे पापा को मनाना इतना भी आसान नहीं है।
तेरे पापा को मनाना मेरे डैडी का काम है।
चलो फिर कर लो कोशिश, अगर पापा नहीं माने तो मैं नहीं करने वाली शादी।
कोई बात नहीं, मेरे पापा आपके डैडी को मना ही लेंगे। वैसे चलता हूँ, मुझे लेट हो जाएगी।
Fulail जी, एक तो आप देर से आते हो और फिर जल्दी जाने की बातें करते हो। ऐसा सितम ना किया करो हम पर।
रीजिए क्या बताएं, जाने का मन तो मुझे भी नहीं करता है, पर क्या करें, कम वक्त घर दूर है पहाड़ों में।
चलो अब जाओ, ज्यादा संटी ना हो, घर का रास्ता पकड़ो।
ठीक है Riya जी, ओके बाय, चलता हूँ मैं।
जाओ, क्या देख रहे हो?
Okay bye.
Bye Fulail जी फिर।
अच्छा मैं चलता हूँ।
बस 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 ज्यादा।